हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक तो मैं यूट्यूब चैनल दुर्गाक्षी मेकोवर्ट्स मैं मीनू आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ इस्टिक्स हाइलाइट कैसे करें मैं आपको बता दूँ बहुत ही अच्छा रिजल्ट आया है इसका तो यह मैंने किस तरीके से की है इसके लिए आपको वीडियो एंट तक देखनी होगी तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं यहां पर मैंने इस्टिक्स काई ब्लॉंडर पाउडर है डेवलपर है और कलर भी इस्टिक्स काई है तो सबसे पहले हम एक बाउल ले लेंगे और उसमें हम यह तीनों चीज मिक्स करेंगे तो सबसे पहले यहां पर मैं ले रही हूँ ब्लॉंडर पाउडर और उसके बाद मैं एसमें डालूंगी डैवलापर, आप देख सकते हों ने कितनी कौंटिटi ले रहे हूं यहां पर, जितना हमारा plug पाउडर है, उतनी ही क्वांटिटी हमें डैवलापर की रखनी है, और उसके बाद मैं इसमें मिक्स करूंगी अपना गुल्डन कलर जो मेरा फेवरेट है बस इतनी ही कौंटिटी रखनी है हमें और अब हम इसे अच्छी से मिक्स कर लेंगे एकी स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं अच्छी से मिक्स करेंगे यहां पर मैं पार्टिंग कर रही हूं मैंने श्यक्सम बना लिए हैं आप देख सकते हो फ्रेंट में बना रखा है मैंने और दो साइड से और पीछे बैक में बाला को मैंने प्रचर से बार रखा है करने के बाद हम फ्रंट से बार निकालेंगे आप देख सकते हो जिस तरीके से मैं निकाल रही हूं कॉम करेंगे और लेयर जितनी लेयर चाहिए आप उतनी निकाल सकते हैं यहां पर मैं फायर प्लियर ले रही हूं और आपको पतली लियर लेनी है, मोटली नहीं है, यहाँ पर डिपेंट करता है, यहाँ पर मैं पतली लियर और नीचे के बालों को छोड़ देंगे, और जो लियर हम निकालेंगे, इसको इस तरीके से फॉल पीपर लगाके, फिर हम इस पर एप्लिकेशन एड़ करेंगे, पिर बालों पर देख सकती है, तरिके से फिरसे बाल उठाएंगे, फिरसे बाल उठाएंगे, और फिरसे हम लेर लेंगे, इस तरीके सी यहाँ पर ले रही है, फिरसे बालों को छोड़ देंगे, आप देख सकते हैं मैं साइट से लेए निकाल रहे हुँ ए अच्छी से कलर करेंगे और फिर पुरी बालों पर अच्छी से और इसी भी हम इस तरिके से सेम तरिके से फॉयल में बंद कर देंगे आप देख सकती हूँ मैंने मेरी हाइलाइट हो चुकी है अब मैं नीचे के बालों को हाइलाइट कर रही हूँ मैंने हाइलाइट की एक और वीडियो बनाई है आप मेरे चैनल पर साच करके उसे देख सकते हूँ पहले भी मैंने हाइलाइट गोल्डन कलर से की थी क्योंकि ये मुझे बहुत अच्छा लगता है और मेरा फेवरेट है मेरी हाइलाइट हो चुकी है आप देख सकते हो कितना अमेजिंग रिजल्ट आया है इसका और बहुत ही खुबसूरत गोल्डन कलर उभर के आया है आप देख सकते हो गाईज केबल मने थर्टी मिनट रखा है और थर्टी मिनट में ये अमेजिंग रिजल्ट हमें मिला है कितनी अच्छी हाइलाइट हुई है अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो फ्लीज लाइक करें कमेंट करें शियर करें और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राब कर लिया है तो थैंकी सो मॉच और नहीं किया है तो प्लीज कर लीजिए कि आप देख सकते हूं कि वाशिंग के बाद कितना खुप शुट लग राया है यह गोल्डर कलर बहुती उभर के आया है थर्टी में अनुट में